भद्रं कर्णे विशृणुयाम देवः, भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः, स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवाग्वं शस्तनूभिर्वशेमहि देवहितं जदायुः। प्यारे मित्रों, सभी को जय श्री राम, ओम नमः शिवाय। मित्रों, आज हम बात करेंगे पवित्र श्रावण के महीने में भगवान शिव को, जो देवादिदेव हैं, जो महादेव हैं, जो अवघड़ दानी हैं, जो अपने पास में भक्त के द्वारा दी हुई किसी भी वस्तु को ज़्यादा दिनों तक रखते नहीं, उसको उस वस्तु को जो भी भगवान शिव को अर्पण करते हैं उसको भगवान शिव अतिशीघ्र हमको जो उसका फल है बहुत जल्दी प्रदान कर देते हैं। तो मित्रों, करना क्या है, छोटे छोटे से उपाय मैं आपको बता रहा हूँ। श्रावण का पवित्र महीना चल रहा है, अगर आपको चाहिए ये वस्तुएं और आपको लेना है जीवन में लाभ, आनंद और उत्साह, प्रेम, ये सब कुछ चाहिए तो आपको करना है भगवान शिव को प्रसन्न और चढ़ानी है ये वस्तुएं। जी हाँ मित्रों, सबसे पहले हम बात करेंगे भगवान शिव को अक्षत चढ़ाने की। अक्षत अर्थात कच्चे चावल। कच्चे चावलों को धुल करके और भगवान शिव पर पहले जल चढ़ा दीजिएगा। इसके बाद में भगवान शिव पर कच्चे चावल रख करके धो करके आइएगा। धो करके रख करके भगवान शिव को प्रणाम करें और उससे लाभ क्या होगा आपको? आपके जीवन में धन की लाभ होगी, आपके जीवन में लक्ष्मी की अति कृपा होगी, क्योंकि आपने अक्षत भगवान को अर्पण किया है इस कारण से। जी हाँ मित्रों, अगर हम बात करें इत्र की, तो इत्र चढ़ाने से भगवान शिव क्या करते हैं मित्रों, हमारे मन के अंदर जितने भी प्रकार के विकार भरे हुए हैं, हम भगवान शिव को इत्र समर्पित करते हैं, इत्र चढ़ाते हैं, तो भगवान शिव हमारे उन विकारों को दूर कर देते हैं। मित्रों, बात करते हैं केसर। केसर चढ़ाने से भगवान शिव क्या करते हैं? भगवान शिव हमारे दाम्पत्य जीवन को, केसर जब हम चढ़ाते हैं तो दाम्पत्य जीवन में मधुरता आती है और मन चाहा वर की प्राप्ति होती है। जिन बिटियाओं का विवाह न हो रहा हो, कन्याओं का विवाह न हो रहा हो, जल में केसर मिला करके और पूरे श्रावण के महीने या जितने भी सोमवार हैं इनमें केसर जल में मिला करके चढ़ाइए, देखिए बहुत अच्छा आपको परिणाम प्राप्त होगा। मित्रों, बात करते हैं हम भगवान शिव के ऊपर चढ़ाते हैं दूर्वा। दूर्वा चढ़ाने से क्या होता है? बोले जीवन की लंबी आयु प्राप्त होती है। भगवान शिव पर दूर्वा चढ़ाने से हमको आयु की वृद्धि होती है, आयु की प्राप्ति होती है। इसके बाद में रोग दूर करने के लिए हमको क्या करना चाहिए? बहुत से लोगों के फ़ोन आते मेरे पास में कि महाराज जी रोग दूर करने के लिए क्या करना है, तो आप लोग बड़े ध्यान से सुनिएगा। रोगों को दूर करने के लिए बहुत ही एक छोटा सा उपाय है जो सभी जगह पर सुलभता से प्रदान हो जाता है। गंगाजल, और उस गंगाजल में गाय का, देसी गाय का कच्चा दूध मिला करके आप चढ़ाइए, ओम नमः शिवाय बोलते हुए चढ़ाइए, आपको लाभ की अनुभूति होगी। यदि आप चाहते हैं संतान का सुख, आपके घर में नहीं हो रही है संतान, तो संपर्क करें वैदिक अनुष्ठान संस्थान से, और इसके साथ साथ में चढ़ाइएगा भगवान शिव पर अन्न। अन्न में जैसे तिल हो गया आपका, और जौ हो गया, गेहूं हो गया, चना हो गया, इस तरह के सप्त धान्य होते हैं। उन सप्त धान्यों को लेकर के भगवान शिव के ऊपर चढ़ाइए, आपके घर में निश्चित ही भगवान शिव की पूर्ण कृपा होगी और बाल गोपाल आपके घर में किलकारियां करेंगे। ऐसी भगवान शिव की महिमा है। अब आपको चाहिए, सबसे महत्वपूर्ण बात पे आते हैं, लक्ष्मी। तो लक्ष्मी को प्रदान करने के लिए भगवान शिव को अति प्रिय क्या है, क्या भगवान शिव को हम अर्पण करें तो भगवान शिव हमको बनाएंगे लक्ष्मीवान, लक्ष्मी का पुत्र। भगवान शिव को हम अर्पण करें गन्ने का रस, गन्ने के रस से करें भगवान शिव का अर्पण, शिव का अभिषेक, शिव को अर्पण करें गन्ने का रस, होगी लक्ष्मी की प्राप्ति। लक्ष्मी की पूर्ण कृपा हमारे घर पर, हमारे व्यापार पर, हमारे परिवार पर होगी। संपर्क करें और अभिषेक कराएं अपने घर पर, ब्राह्मणों को बुला करके, लाभ ही लाभ होगा। इसी के साथ फिर हम आपसे मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय माता दी, जय माँ गंगे।